हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 का सेकंड यूनिट की बात करने वाले हैं। आज के इस वीडियो के अंदर हम सेकंड यूनिट पढ़ेंगे, जिसके अंदर हम बात करेंगे इस यूनिट के अंदर में टोटल कितने चैप्टर्स हैं, किस तरह के क्वेश्चंस इन चैप्टर के बेसिस पे बन सकते हैं, टॉपिक कौन-कौन से हो सकते हैं इंपॉर्टेंट, और जो भी क्वेश्चंस बनेंगे उसके पैटर्न क्या होंगे उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो से आपका बेनिफिट क्या होगा दोस्तों, तो आपको ईजी रहेगा एक पर्टिकुलर यूनिट को समझने में कि इस यूनिट के अंदर में क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है और आप उसको आसानी से कर पाओगे और अच्छे नंबर पेपर में आ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का MA History MHI-03 का सेकेंड यूनिट, जिसके अंदर में हमारा पहला चैप्टर है यूनानी रोमन परंपराएं। देखो, अब यूनानी रोमन परंपराएं क्या है और इसके बेसिस पे क्वेश्चन क्या बनता है। देखो, तो इतिहास लेखन की जो रोमन परंपराएं हैं और यूनानी परंपराएं हैं वो बहुत ज़्यादा विश्व प्रसिद्ध है, ये मान के चलते हैं। रीज़न क्या है कि जो भी हिस्ट्री की बात करो चाहे पॉलिटिकल की बात करो, ठीक है, तो उनकी शुरुआत कहीं ना कहीं रोम से देखी जाती है, ठीक है। सबसे ज़्यादा विकसित विचारधारा के जो लोग थे वो यूनानी और रोमन को ही माना जाता है, नॉर्मल सी बात है। तो यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है, दो क्वेश्चन रहता है यूनानी और रोमन परंपराओं के अंदर में। पहला रहता है कि इतिहास लेखन की यूनानी रोमन परंपरा क्या है, जो Histography की यूनानी और रोमन परंपरा क्या है, वो एक क्वेश्चन बनकर आ जाता है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर बनता है कि यूनानी इतिहासकारों का उद्देश्य क्या था लिखने का, इतिहास का, इतिहास लिख रहे हैं, Histography कर रहे हैं, इतिहास लेखन कर रहे हैं, तो इनका मोटिव क्या था, ठीक है, वो आपको यहाँ पे बताना होता है। अब देखो, दोनों परंपराओं को देखोगे, यूनानी और रोमन परंपराओं को देखोगे तो दोनों एक दूसरे को ब्लेम करते हैं और दोनों को अपने आप को सुपीरियर बताते हैं कि मैं ज़्यादा बड़ा हूँ, ये सिंपल सी बात है। पर वहीं पर अगर हम यूनानी रोमन परंपराओं को स्टडी करते हैं तो वो थोड़ा विस्तृत है, वो मानव को केंद्र बिंदु मानकर लिखते हैं कि मानव क्या है, इंपॉर्टेंट है, और जो भी कालक्रम घटना को वो कवर करते हैं, ठीक है, उसका जो क्षेत्र है विस्तृत है। क्षेत्र विस्तृत मतलब क्या, कई सारे टॉपिक्स को कवर करते हैं। पर वहीं पर रोम के जो लोग हैं वो एक घटना और घटना के कारण कार्य संबंधों को ही दिखाते हैं, ठीक है, तो वो मानव के, मानव को वहाँ पे कवर नहीं करते, मानव को केंद्र बिंदु मानकर वो नहीं चलते हैं, ठीक है। तो सिंपल सा एक छोटा सा फैक्ट मैंने बताया, बाकी आप उसके अंदर में पढ़ोगे डिटेल से, वीडियोस बनी हुई हैं। और अगर आप MA History MHI-03 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आप सभी स्टूडेंट के लिए एक सजेशन ही रहेगा कि लास्ट फाइव ईयर की एक वीडियो डली हुई है mhi 03 की, अभी दो तीन दिन पहले डाली है, ठीक है, आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से जाके देखिए, ठीक है, जिससे आपको आइडिया मिले, और उस वीडियो को जरूर देखिएगा जिससे आपको ना पूरा कवर हो सके, ठीक है। उससे आपका मान के चलिए आपका जो सिलेबस है ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट कवर हो जाएगा, ठीक है। इस वीडियो से बेनिफिट हो ना हो, उस वीडियो से जरूर बेनिफिट हो जाएगा, ठीक है। अगले चैप्टर की ओर बात करते हैं। अगले चैप्टर नंबर सिक्स, पारंपरिक चीनी इतिहास लेखन। देखो, इसमें से क्वेश्चन कुछ खास बनते नहीं है इस चैप्टर में से, पर कई बार एक क्वेश्चन आ जाता है कि चीनी इतिहास लेखन क्या है, ठीक है, चीनी इतिहास लेखन क्या है, ये क्वेश्चन बनकर आता है और ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कई बार पूछ लिया जाता है, फिर हमें समझ में नहीं आता है कि यार इसके अंदर में लिखना क्या है। तो ऐसे कई सारे टॉपिक्स भी बनते हैं इसके अंदर में। पहला तो एक बन जाता है जो आपका चीनी इतिहास लेखन वाले चैप्टर के अंदर में, ठीक है, कन्फ्यूशियनवाद, कन्फ्यूशनवाद क्या है, ठीक है, उनके जो गुरु थे, धार्मिक गुरु कह लो या फिर राजनीतिक गुरु कह लो या फिर जो विचारक गुरु थे, ठीक है, चीन के कन्फ्यूशियंस, उसके विचारधारा को लेकर आता है कि उसकी विचारधारा क्या है, ठीक है, उसको आपको बताना होता है। तो ये क्वेश्चन तो मैंने कभी देखा नहीं है, पाँच साल के क्वेश्चन पेपर को स्टडी किया तो वहाँ पे ये क्वेश्चन आया हुआ नहीं था, पर फिर भी आपको स्टडी करते हुए चलना है। दूसरा ये चीज़ रहता है कि मानवतावाद का महत्व क्या है, ठीक है, इसके अंदर में अगर कन्फ्यूशियंस के अंदर में पढ़ोगे, कन्फ्यूशियंस की विचारधारा को पढ़ोगे तो इसके अंदर में क्या क्या दिखाना होता है। अगर आप कन्फ्यूशियंस की विचारधारा को पढ़ रहे हो तो उसके अंदर में क्या दिखाओगे, मानवतावाद के महत्व को कि किस तरह से इंपॉर्टेंस है, केंद्र बिंदु को मनुष्य का मनुष्य को केंद्र बिंदु मानकर चलोगे, ठीक है, और ईश्वर या देवी शक्ति को केंद्र बिंदु मानने से इनकार, ठीक है, वहाँ पे ईश्वर जैसी कोई चीज़ है उसको हम मानते नहीं है, यहाँ पे ये चीज़ें दिखाते हुए वो चलते हैं। मतलब कोई भी घटना घटी तो उसमें किसी ना किसी तरह से डायरेक्टली इनडायरेक्टली मानव का इनरोलमेंट है, ठीक है, मानव का वहाँ पे रोल है, ना कि कोई देवी शक्ति का। तो ये कन्फ्यूशियस ने माना था और इसी विचारधारा पे उसने आगे चीन के अंदर में अपनी विचारधारा प्रसिद्ध करी थी, ठीक है। तो ये यहाँ पे रहता है। और नॉर्मली इसके अंदर में एक क्वेश्चन जो बनता है, जो कई बार मैंने पाँच साल के अंदर में रिपीट होते हुए देखा, वो ये रहता है कि चीनी इतिहास लेखन की परंपरा क्या है, ठीक है, पारंपरिक चीनी इतिहास लेखन को समझाइए या चर्चा कीजिए। इस तरह से क्वेश्चन बन के आ जाता है जिसमें चीनी इतिहास लेखन को बताना होता है, तो उसके अंदर में भी कन्फ्यूशियंस की जो विचारधारा है वो आपको ऐड करनी पड़ेगी, जिसमें मानवतावाद के महत्व को बताओगे, मनुष्य को केंद्र बिंदु के तौर पे देखकर बताओगे, और जो भी घटना घटती है उसके अंदर मनुष्य का इन्वॉल्वमेंट है, मनुष्य का रोल है, ना कि कोई देवी शक्ति का, ठीक है, समझ में आता है। अगला चैप्टर इस यूनिट का हमारा आता है लास्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर सेवन, प्राचीन भारत में इतिहास लेखन की परंपराएं। प्राचीन भारत में इतिहास किस प्रकार से लिखा जाता था, इतिहास लेखन की विधि क्या थी, उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर नॉर्मली आता है एक क्वेश्चन कि प्राचीन भारत के इतिहास लेखन परंपराएं क्या हैं। देखो, प्राचीन भारत की हम जब बात करते हैं तो कई बार यहाँ पे जो अलग-अलग इतिहासकार रहे, जैसे अलबरूनी, ठीक है, जो मुगल काल के अंदर में इतिहासकार था अलबरूनी, और सल्तनत काल के अंदर में भी कई सारे इतिहासकार आए, ठीक है, जो इस्लामिक इतिहासकार थे, अरबी इतिहासकार थे, ठीक है, तो उन्होंने क्या बोला, उन्होंने भारत के इतिहास लेखन परंपराओं को मानने से इनकार किया, ठीक है। उन्होंने भारतीयों को बोला कि इनके पास कोई इतिहास लेखन की कला नहीं है, ठीक है, वो अभिन्न है, कला को जानते ही नहीं, इतिहास लेखन क्या होता है उसके बारे में जानते ही नहीं, उनके लिखना पढ़ना आता ही नहीं है, ठीक है, ऐसा करके उन्होंने बोला। और उन्होंने ये मतलब नॉर्मली उनका एक कॉन्सेप्ट था कि जो भारतीय लोग हैं उनसे अगर कुछ पूछा जाए तो वो बहानेबाजी करते हैं, वो कहानियाँ सुनाते हैं, मनगढ़ंत कहानियाँ सुनाते हैं। उसका रीज़न ये था कि क्योंकि भारतीयों के पास कोई एक सटीक जवाब नहीं होता था, ठीक है, उसके बाद तिथि क्रम के हिसाब से चीज़ें नहीं होती थी। हम मानते हैं कि ये चीज़ें ऐसी हुई, पर कब हुई उसका एक आंकड़ा हम नहीं दे पाते थे, तो उसके कारण से इन्होंने ये माना। पर ये कताबी सत्य नहीं है। नॉर्मली अगर आप भारतीय प्राचीन इतिहास लेखन की बात करोगे तो सबसे पहले हमारे आते हैं ग्रंथों की हम बात करें, ठीक है, तो यहाँ पे महाभारत, रामायण जैसे ग्रंथ है, ठीक है, भगवत गीता जैसे बड़ी सी ग्रंथ है जिसको लाइफ लर्निंग लेसन्स उसके अंदर में मिल जाता है हमें, ठीक है। साथ साथ में कई सारे उपनिषद है हमारे पास, ठीक है, ऑलमोस्ट अठारह उपनिषद है, ठीक है। उसको पढ़ पाना भी आज के समय में अगर पढ़ लेता है बंदा तो ऐसे ही इतना बड़ा महान हो जाए, आपको साइंटिस्ट बन जाओगे, ठीक है। कई सारे उपनिषद हैं, यज्ञ वल्लभ जैसी बुक की पुस्तकें हैं, ग्रंथ हैं, जिसके अंदर में यज्ञ करने की सारी विधि बताई गई है, पूजा पाठ की सारी विधि बताई गई है, ठीक है। उसी तरह से मनुस्मृति और भी पता नहीं कितनी सारी बतेरे हैं। और जो हमारे चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ये चारों वेदों के अंदर में अखंड ब्रह्मांड का ज्ञान छुपा हुआ है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमारे भारत का मतलब प्राचीन इतिहास की बात करें तो बहुत बड़ा है, पर मेन चीज़ है कि वो जो लिखने वाला इतिहासकार है वो उसको दिखाना चाहता है या नहीं दिखाना चाहता है। तो आपको इस क्वेश्चन के अंदर में अपने इतिहास को दिखाना है, ठीक है। आप इंडियन हो, मैं इंडियन हूँ, ठीक है। अब देखते हैं कि कौन सा स्टूडेंट कितने अच्छे से दिखा पाता है, ठीक है। आप इसके अंदर में क्वेश्चन है, आपको ये बताना है कि चार मतलब जो ये उपनिषद है, अठारह उपनिषद है, अठारह उपनिषद कौन कौन से हैं। अगर आपको नाम पता है तो बताइएगा, और नहीं पता है तो गूगल कीजिए यार, आपको आपको अपनी हिस्ट्री पता होनी चाहिए कि अठारह उपनिषद कौन कौन से हैं, ठीक है। अगर नहीं बता पाओगे तो लास्ट में तो मैं बताऊंगा ही बताऊंगा, पर आप पहले एक बार सर्च जरूर कीजिए अठारह उपनिषद कौन कौन से हैं। अगर मैं कहीं पर गलत हूँ तो मुझे सही कीजिएगा, ठीक है। तो इस यूनिट के अंदर में दोस्तों यही चैप्टर आने वाले हैं, और अगली वीडियो में हम अगले यूनिट की बात करेंगे, यूनिट नंबर थर्ड की, ठीक है। तो यहाँ पे इस वीडियो को हम करते हैं समाप्त, और आपका जो भी रिस्पॉन्स रहेगा इस वीडियो के ऊपर में तभी मैं अगला वीडियो बना बनाऊंगा। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.